तो इस वीडियो में बात करूंगा Batman Begins मूवी के बारे में जो 2005 में आई थी। अब ये मूवी मैंने हाफ देखी थी, तो काफी टाइम से सोच रहा था कि यार इस मूवी को कंप्लीट कर लेता हूं। इसकी बाद जो मूवी दो आई थी, मतलब कि बैटमैन डार्क नाइट और बैटमैन डार्क नाइट राइजेस, ये ऑलरेडी मैं देख चुका था, तो इसको कंप्लीट करनी थी, तो मैंने सोचा यार इसे कंप्लीट कर लेते हैं। बहुत सारों ने ये मूवी ऑलरेडी देख रखी होगी, तो सोच रहा हूँ यार आप लोगों को स्पॉइलर दूं या ना दूं। खैर कोशिश करता हूं कि ना ही दूं स्पॉइलर, क्योंकि रिव्यू है, रिव्यू कर लेते हैं, ऊपर से मुझे फिर गालियां सुनने को और मिल जाएंगी। जैसा इस मूवी का नाम है Batman Begins, तो इसके अंदर बैटमैन की शुरुआत कैसे होती है, देखो ये तो सबको ही पता है कि ब्रूस वेन के जब माता पिता की डेथ होती है तो ब्रूस वेन वहां से स्टार्ट करता है अपनी जर्नी, जुर्म मतलब कि मुजरिम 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 मतलब जो भी कानून का उल्लंघन कर रहे हैं, जो भी जुर्म कर रहे हैं, उन क्रिमिनल के खिलाफ लड़ने के लिए वो अपने आप को ट्रेन करना शुरू करता है। और वहां से जैसे इसकी शुरुआत दिखाई गई है, ट्रेनिंग करता है, फिर वो वापस आता है। जो उसका शहर है Gotham City, तो वो पूरी तरीके से भ्रष्ट हो चुका है, लोगों को न्याय नहीं मिल रहा है, लोग नशे की चपेट में आ चुके हैं, मतलब एक तरीके से कानून व्यवस्था तहस नहस हो गई है। तो ये सब चीजें फर्स्ट मूवी के अंदर देखने को मिलती हैं। अब एक चीज डेफिनेटली आप लोगों ने नोटिस की होगी, अगर आप लोगों ने सुपरमैन और बैटमैन की मूवी देखी, दोनों की अलग अलग बात कर रहा हूं, सुपरमैन वर्सेस बैटमैन वाली बात नहीं कर रहा हूं। सुपरमैन की जब आप मूवी देखते हो तो उसके अंदर एक आशा की किरण नजर आती है। हाँ, लगता है कि यार ये एक पॉजिटिव सी मूवी है, इसके अंदर कोई डार्क चीज नहीं है, वो लोग इसको पसंद भी करते हैं, सुपरमैन को लोग पसंद भी करते हैं। लेकिन अगर वहीं बैटमैन की मूवी देखो तो एक डार्क फीलिंग आती है, लोग यहां पर उदास हैं, इवन बैटमैन खुद उदास है, और यहां लोग बैटमैन को पसंद भी नहीं करते हैं। ये जो डिफरेंस है वो आप लोग आसानी से पता कर लोगे इन दोनों मूवी को अगर आप देखोगे। अलग अलग बात कर रहा हूं, बैटमैन की तीनों मूवी को देख लो, उन तीनों मूवी के अंदर कहानी बहुत बढ़िया है, स्क्रीन प्ले काफी अच्छा है, उनके डायलॉग बहुत बढ़िया, और रही सही कसर म्यूजिक कंप्लीट कर देता है। मतलब इतना जबरदस्त म्यूजिक वो प्ले किया गया है, मतलब स्पेशली अगर कुछ होना होता है, यहां पर कुछ घटने वाला है, तो उसके पीछे जो बैकग्राउंड में म्यूजिक लगाया जाता है वो बस रोंगटे खड़े कर देता है, और आप अपनी आंखें स्क्रीन से हटा भी नहीं पाओगे, इतना जबरदस्त वो लगता है। और फिर इसके बाद एक आइडियोलॉजी जो इसके अंदर दिखाई जाती है Batman Begins से लेकर बैटमैन डार्क नाइट राइजेस तक, तो भाई साहब कमाल की है। जैसे एक इंसान लोगों को इसलिए मार देना चाहता है क्योंकि लोग भ्रष्ट हो चुके हैं, वो अब सुधरने नहीं वाले हैं, वहीं बैटमैन उनको इस बीच में आकर खड़ा हुआ है, ये ये कहता है कि मैं इनको नहीं मरने दे सकता, ये हमारे कानून मतलब कि हम कानून हाथ में नहीं ले सकते, और इंसानों को एक और मौका चाहिए सुधरने के लिए, वो सुधर सकते हैं। तो ये सब चीजें जो दिखाई जाती हैं तो इंटरेस्ट बन जाता है यार मूवी के अंदर। अगर आप बैटमैन के रूल्स को देखें तो वो उसके खुद के कुछ आदर्श हैं, वो उसको बहुत स्ट्रांगली मतलब उनको फॉलो करता है। Batman Begins से लेकर, जैसे स्टार्टिंग में Batman Begins में उसको मारने के लिए कहा जाता है कि एक इंसान को मार दे, तो वो साफ मना कर देता है कि मैं इसको नहीं मारूंगा और ये हम कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते, किसी को भी सजा देनी है तो वो कानून सजा देगा। तो यही वो करता आ रहा है, हर मुलजिम मतलब हर क्रिमिनल को पकड़ेगा, वो कानून के हवाले कर देगा। कानून भले ही भ्रष्ट हो चुका है, सिस्टम भ्रष्ट हो चुका है, लेकिन उसे यकीन है अगर चीजें ऐसे नहीं चलाई गई, अगर किसी एक शख्स ने अपने हाथ में कानून व्यवस्था ले ली तो वो चीजें कभी भी ठीक नहीं हो सकती। सिस्टम को ठीक किया जा सकता है, लोगों के अंदर दोबारा से उम्मीदें जगाई जा सकती हैं। तो ये सब चीजें जब मूवी के अंदर देखने को मिलती हैं तो मतलब काफी ज्यादा अच्छा लगता है। अगर आप लोगों को ये बातें समझ में आ रही हैं तो अच्छी बात है, नहीं आ रही तो कोई बात नहीं यार, मूवी आप ऐसे देख सकते हो, काफी इंटरेस्टिंग मूवी है। देखो दो घंटे बीस मिनट के आसपास है फर्स्ट मूवी, सेकंड मूवी भी लगभग दो घंटे बीस मिनट के आसपास है, थर्ड मूवी भी लगभग तो तीन घंटे के आसपास चली जाती है। और तीनों मूवी को अगर आप देखो तो कहीं पर भी आप बोर नहीं होने वाले हो, तीनों की तीनों मूवी इतनी जबरदस्त है। अगर आप लोगों ने स्टार्टिंग की ही नहीं हुई है बैटमैन की, कहीं भी कोई भी मूवी नहीं देखी हुई है और देखने की सोच रहे हो, जब आप फर्स्ट मूवी देखोगे तो मतलब मुझे यकीन है आप लोग इसकी बाकी की दोनों मूवीज देखे बिना रह नहीं पाओगे। और ये एक ऐसी मूवी है जिसको आप थिएटर में ज्यादा फील करोगे, मतलब जबरदस्त लगेगा अगर आप इसको थिएटर में देखोगे तो। अब देखो यार वो तो हम देख नहीं सकते, लेकिन मतलब एक बड़ी स्क्रीन पे देखो, जैसे इसकी थीम दिखाई गई है, डार्क थीम है, इसका जो मतलब स्क्रीन प्ले है, इसकी परफॉर्मेंस, म्यूजिक, एक्शन, हर चीज इतना जबरदस्त दिखाया गया, तो एक बड़े पर्दे पे देखने पे तो मजा ही अलग आ जाता है। और ये उन मूवीज में से अगर आप इसको कई बार भी देख लो तो इसमें ऐसा नहीं लगता कि आप इसमें बोर हो रहे हो, मतलब एक नया एंगल निकल के आ जाता है इसमें कि यार हाँ यार ये वक्त ये बंदा जो है ये सोच रहा है। मैंने डार्क नाइट देखी जो मूवी, तो उसके अंदर एक नया एंगल निकल के आया, अच्छा जोकर ये कर रहा है, पहले जब देखी थी तब ये समझ में नहीं आया था, लेकिन अब दोबारा देखी तो काफी ज्यादा इंटरेस्ट हुआ, वो बोर बिल्कुल भी नहीं हुआ सेकंड टाइम देखने के बाद भी। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा टेन आउट ऑफ टेन स्टार। देखो यार ये मेरे लिए काफी ज्यादा बढ़िया मूवी रही, आप लोगों के हिसाब से शायद आप लोग इसको कम आंक सकते हो, खैर ये आपका अपना ओपिनियन है। और इस मूवी के अंदर कोई भी इतना अडल्ट सीन नहीं है, देखो यार मुझे तो कहीं पर भी नहीं लगा। और हिंदी डब में आप लोगों को ये मिल जाएगी और काफी अच्छी डबिंग है। देखो आप इसको जब नेटफ्लिक्स पे देखते हो तो दोनों को कंपेयर कर सकते हो, हिंदी इंग्लिश, और मुझे दोनों अच्छी लगी, डबिंग काफी अच्छी है। और इसके अंदर कोई भी अडल्ट सीन नहीं है, वॉयलेंस तो हाँ वॉयलेंस है लेकिन एक्सट्रीम लेवल का वॉयलेंस इसके अंदर नहीं है, तो आप इसको आसानी से देख सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आप लोगों ने तीनों मूवी देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी, और नहीं देखी है तो यार बहुत एक अच्छी बढ़िया मास्टरपीस मूवी मतलब आप मिस कर रहे हो, तीनों मूवी काफी जबरदस्त हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।